जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Bharat सरकार ने Indian Army और Indian Coast Guard के लिए टोटल 34 Dhruv हेलीकॉप्टर्स की डील को मंजूरी दे दी है। तो चलिए जानते हैं कि ये डील है क्या और कितने हेलीकॉप्टर्स हमारे फोर्सेस को मिलने जा रहे हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत टोटल चार फोर्सेस आती हैं, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स और Indian Coast Guard. और इन सभी फोर्सेस को कहीं ना कहीं हेलीकॉप्टर्स की आवश्यकता ज़रूर रहती है और ये हेलीकॉप्टर्स काफ़ी लंबे समय से ऑपरेट भी कर रहे हैं। और बदलते समय में जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है उनसे इक्विप्ड हेलीकॉप्टर्स की डिमांड इन दोनों फोर्सेस अर्थात आर्मी और Indian Coast Guard की पहले से रही है। इस कारण से भारत सरकार ने जो है टोटल 34 न्यू Dhruv हेलीकॉप्टर्स की डील को अपने तरफ से मंजूरी दे दी गई है, जिससे कि Indian Army और Indian Coast Guard इस प्रकार के हेलीकॉप्टर्स को प्राप्त कर पाएंगे। इसमें कहा गया है कि Indian Coast Guard को 34 में से टोटल 9 और भारतीय थल सेना को 25 हेलीकॉप्टर्स आपके मिलेंगे। Dhruv Helicopter को भारत की ही ऑर्गेनाइजेशन हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा आपका बनाया जाता है और इनको हम शॉर्ट फॉर्म में HAL के नाम से जानते हैं। इस प्रकार के हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल नौसेना, भारतीय वायुसेना भी करती है, आर्मी भी करती है और कोस्ट गार्ड भी करती है, लेकिन इनको और अधिक आपके इस प्रकार के हेलीकॉप्टर्स की आवश्यकता थी। इस कारण से इस डील को जो है भारत सरकार ने आपका मंजूरी दी है। सबसे अच्छी बात है कि इनका जो मैन्युफैक्चरिंग है भारत में होता है, भारतीय ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किया जाता है, अतः ये पूरी तरीके से भारत का इंडिजनाइज्ड प्रोजेक्ट आपका रहने वाला है। और इसके माध्यम से ये जो आपका Indian Coast Guard के पास ओल्ड लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर, जिसको हम LUH कहा करते हैं, उसको रिप्लेस किया जाएगा और Indian Army इस टाइप के हेलीकॉप्टर को लेकर मल्टीपल रोल्स में इसका इस्तेमाल कर पाएंगी। आप यहाँ पर देख पा रहे हो हाई एल्टीट्यूड के इलाके में भी ये आसानी से ऑपरेट आपका कर पाता है और HAL के द्वारा डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज के हेलीकॉप्टर्स का निर्माण किया जा रहा है। अगर इस प्रोजेक्ट की कॉस्ट देखें तो एक्सपेक्टेड कॉस्ट, इसकी कॉस्ट आपकी 8000 करोड़ रुपए है। 8000 करोड़ में टोटल 34 आपके हेलीकॉप्टर्स आ रहे हैं। और HAL ने पिछले ही साल कर्नाटक बेंगलोर में अपनी एक नई फैक्ट्री को आपका बनाया था और जिसमें भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा उसका इनॉग्रेशन भी आपका किया गया था। इसके अलावा भारत सरकार के द्वारा जो है BMP इन्फेंट्री व्हीकल्स के प्रोजेक्ट को आपका क्लियरेंस दी, दे दी गई है, जिसके माध्यम से mechanised infantry directorate Indian army का इस प्रकार के व्हीकल्स को आपका प्राप्त कर पाएगा और इसको और भी मॉडर्नाइज आपका कर सकेंगे। HAL Dhruv की बात करें तो ये एक multi role new generation helicopter है जिसका वजन 5.5 टन का है और इसको डिजाइन और डेवलप किया जाता है HAL के द्वारा।
HAL Dhruv को सबसे पहले डिज़ाइन आपका नवंबर 1984 में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने आपका किया हुआ था और तब से लेकर आज तक एटीज़ के दशक से लेकर अभी तक हमारी HAL ने काफ़ी कुछ आपका हासिल किया है, चाहे वो एल सी ए तेजस हो, advance light helicopter mark third हो ना, और भी अन्य आपके हेलीकॉप्टर्स हों। तो मैन्युफैक्चरर कंपनी HAL है। इंजन इसमें टर्बोशाफ्ट का लगता है। Top speed 282 kilometre per hour, range 660 kilometre, weight 2500 kilogram और इसको इंट्रोड्यूस आपका वर्ष 2002 में किया गया था। तो आप यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी भारी क्षमता के वजन को उठाने में सक्षम होते हैं इस प्रकार के हेलीकॉप्टर्स और इस प्रकार के आपके व्हीकल्स को भी एक जगह से दूसरे जगह उठाकर रखने में कामयाब रहते हैं। हमारी Indian Army पूरे भारत में आपकी व्याप्त है, तो उनको जो है इस प्रकार के मल्टी रोल हेलीकॉप्टर की आवश्यकता होती है। और भारतीय तटरक्षक बल भी हमारे मैरीटाइम बाउंड्री के 7516 किलोमीटर मैरीटाइम बाउंड्री की हिफाजत आपकी करती, तो उनको भी इस प्रकार के टोटल 9 हेलीकॉप्टर्स चाहिए। इसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया था कि सी टू नाइन फाइव मिलेनियम जो एयरक्राफ्ट है उनकी भी डील को मंजूरी दे दी गई है, जिसके तहत टोटल 15 एयरक्राफ्ट खरीदे जाएंगे। 15 में से 9 हमारे इंडियन नेवी को जा रहे हैं और बाकी 6 जो है Indian Coast Guard को आपका दिए जा रहे हैं। तो Indian Coast Guard को अधिक से अधिक आपका वैरायटीज ऑफ एयरक्राफ्ट से युक्त करके उनको और भी शक्तिशाली बनाया जा रहा है। भारतीय थल सेना सेवा परमो धर्मा और भारतीय तटरक्षक बल वयम रक्षामा के मोटो के साथ आगे बढ़ती जा रही है। आप सभी defence aspirant SSBCrackExams के इंटरव्यू और रिटन कोर्सेज में इनरोल होकर अपने आने वाले एग्जामिनेशन की तैयारी जरूर करें। कोर्सेज की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है और वॉर रिटर्न कोड का यूज कर लें। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।